तो ये इजी फ्लावर बुके सिखा रही हूँ। इसमें सिर्फ़ एक ही ब्रश का यूज़ किया गया है और कलर्स मैंने dark green, light green, pink, white और ऊपर इसके पोलन्स के लिए मैंने येलो कलर यूज़ किया है। तो इस तरह से मैं आपको बहुत ही ईजी वे में बताऊँगी कैसे आप पाँच मिनट में ये पेंटिंग बना सकते हो। तो मैं स्टार्ट कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने डार्क ग्रीन कलर लिया और इस तरह से राउंड ब्रश लिया है मैंने फोर नंबर का। इससे इस तरह से स्ट्रोक्स दिए हैं। बहुत ही इजीली हो जाएँगे ये। ये कैसे भी दे सकते हो रैंडम आपको कोई वो नहीं है कि किस तरीके से देने हैं। आपको जहाँ भी देने हैं, इस तरह से कोई भी स्ट्रोक्स दे सकते हो। इस तरह से मैंने स्ट्रोक्स दिए हैं ये। अगर कुछ मिस्टेक हो जाए, अगर कभी जैसे मेरा थोड़ा सा ख़राब हो गया तो इसको सही करने के लिए मैंने एक दो स्ट्रोक और दी थी क्योंकि इसमें ग्रास बनाई है हमने तो इस तरह से मैंने दिए हैं सारे स्ट्रोक्स। अब मैं कुछ लाइट कलर के भी थोड़े दे दूँगी कहीं पे लाइट ग्रास बनाने के लिए। और अब मैंने फ्लावर बनाने के लिए लिया है तो फ्लावर के लिए मैं डार्क पिंक और वाइट कलर ले रही हूँ। तो पहले मैंने ये डार्क पिंक में डिप किया है इसको, ब्रश को, और इसी ब्रश को फिर हल्का सा वाइट में डिप किया है। और इस तरह से मेरे को जहाँ जहाँ पे भी फ्लावर्स बनाने हैं, इस तरह से मैं स्ट्रोक्स देती जाऊँगी। तो कहीं पे लाइट, कहीं पे डार्क, इस तरह के कलर्स आ जाएँगे। अगेन मैं दूसरा फ्लावर बनाने के लिए फिर से ले रही हूँ। वाइट टिप पे लेना है और नीचे पिंक लेना है पूरा कलर हमारा। तो जहाँ हमको हाफ़ फ्लावर्स बनाने हैं तो इस तरह से सिर्फ़ ऊपर ऊपर की साइड में लोगे और जहाँ फुल फ्लावर बनाने हैं तो वहाँ पे आप चारों तरफ़ से लीव्स इस तरह से बनाएँगे। और अब मैं कुछ फ्लावर पर्पल कलर के भी बना रही हूँ तो पर्पल में डिप किया और थोड़ा सा टिप पे वाइट कलर लिया है तो मैं कुछ फ्लावर पर्पल के बनाने वाली हूँ। यहाँ पे जैसे मैं हाफ़ फ्लावर बना रही हूँ तो इस तरह से आपको जहाँ हाफ़ फ्लावर बनाना है तो इतना ही बनाएँगे और फुल फ्लावर बनाना है तो चारों तरफ़ से लीव्स देंगे। तो इस तरह से मैं लीव्स दे दूँगी, बहुत ही जल्दी होता है ये। इसमें कुछ नहीं है, कहीं पे आपका लाइट आएगा तो भी चलेगा, कहीं पे डार्क आएगा तो भी चलेगा। किसी भी तरह से आप रैंडमली दे सकते हो। इस तरह से हमने ये बहुत सारे फ्लावर्स बना लिए हैं। अब मैं थोड़ा येलो कलर लूँगी तो येलो कलर से हर एक फ्लावर के बीच में एक सर्कल सा ड्रॉ किया है और ये सब में मैंने सर्कल ड्रॉ कर दिया।
ये इस तरह से हमने सबके बीच में येलो डाल दिया है और ये हमको ऊपर पोलन्स बनाने के लिए जो इसके ऊपर टॉप है उसके दोनों साइड में एक एक डॉट डालते हुए इस तरह से येलो पोलन्स बनाने हैं। ये इस तरह से मैंने कंप्लीट सबके ऊपर पोलन्स बना लिए। अब मैं ग्रीन कलर का, ग्रीन कलर ले रही हूँ और इससे किस तरह से लीफ बनानी है वो दिखा रही हूँ। ये एक स्ट्रोक लिया और बहुत ही इजी वे में इस तरह से, इस तरह से दोनों साइड में एक एक लीफ बनाते हुए ये एक बड़ी लीफ बन गई हमारी। और इसी तरह से मैं दूसरे साइड में भी बना रही हूँ। और इस तरह से अगर आपको मिडिल में भी बनानी है तो बना सकते हो। और फिर इसको मैंने एक रिबन जैसा बना के बाँध दिया। ये हमारा हो गया। बहुत ही इजी फ्लावर है, आप लोग ज़रूर ट्राई करें। और इसके नीचे अगर आपको लगता है कुछ ग्रास वगैरह बनानी तो थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी ग्रास भी दे सकते हो। और ये येलो के जो येलो फ्लावर बनाए हैं इनके बीच में ब्लैक से थोड़ा थोड़ा डॉट दे रही हूँ मैं। इस तरह से आप कुछ भी डॉट वगैरह देखिए, इस तरह से ये पेंटिंग कंप्लीट हो जाएगी। बहुत ही इजी फ्लावर बुके है, आप ज़रूर से ट्राई करें और मेरा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी भेजें कि किस तरह से इजी टेक्निक से आप लोग कुछ कुछ बना सकते हैं। इस तरह के वीडियोज़ मैं बहुत ही ज़्यादा अपलोड करती रहूँगी, जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड करूँगी। आप ज़रूर से मेरा सब्सक्राइब करें चैनल।